Hello, welcome back to my YouTube channel. Today in this video we will discuss about a new topic that is ovarian tumors. So without wasting any time, let's begin our video. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ओवेरियन ट्यूमर की डेफिनेशन के बारे में, ठीक है। सो ovarian cancer और ovarian tumour are growth that can develop in ovaries, fallopian tubes और पेरिटोनियम कैविटी। सो क्या चीज़ बोली गई है इसमें कि ovarian cancer क्या होता है कि ग्रोथ होती है, ठीक है, और इसमें जो ग्रोथ हो रही है वो कहाँ पे डेवलप कर रही है, वो ग्रोथ डेवलप कर रही है ओवरीज में, फ्लोपियन ट्यूब्स में, पेरिटोनियम में, ठीक है। यहाँ पे ये ग्रो कर रही है तो उसे हम क्या कहते हैं, ovarian cancer या फिर ओवेरियन ट्यूमर, ठीक है। Ovarian cancer is a growth of cells that form in the ovaries. So ovarian cancer क्या है, सेल्स की ग्रोथ है जो कि कहाँ पे हो रही है, ओवरीज में हो रही है, तो उसे हम कह देंगे ovarian cancer, ठीक है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हैं इसके, मतलब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि ovary is second most common site of primary malignancy in the female genital tract, कि जो ovary है वो सेकंड मोस्ट कॉमन साइट है, ठीक है, किसमें, प्राइमरी मैलिग्नेंसी में, जो कि Female Genital ट्रैक के अंदर कंसीडर की जा रही है। मतलब Female Genital ट्रैक में जो मैलिग्नेंसी हो रही है प्राइमरी मैलिग्नेंसी, उसमें सेकंड मोस्ट कॉमन साइट क्या आती है, ओवरीज की आती है, ठीक है। सेकंड इंपॉर्टेंट जो नोट है उसमें आता है कि ये जो ovarian cancer है या ओवेरियन ट्यूमर है, ये दोनों फॉर्म्स में अक्कर हो सकता है, benign भी और malignant भी, और लोकेशन आपको इसके नाम से क्लियर है कहाँ पे, ओवरीज में, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं इसके कॉजेज या इटियोलॉजी। सो इसकी इटियोलॉजी आइडियोपैथिक है, मतलब अननोन कॉज है, लेकिन इसके कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं जो कौन कौन से हैं। नली पैरिटी, नली पैरिटी का मतलब है नो बेबी या फिर अभी तक कोई भी बेबी कंसीव नहीं किया होता, उस वुमेन को हम नली पैरिटी बोलते हैं, ठीक है। इनफर्टिलिटी हो सकता है इसका कॉज, और ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव इसके कॉजेज हो सकते हैं, ठीक है। कुछ आगे भी हैं जैसे कि एंडोमेट्रियोसिस, एंडोमेट्रियोसिस भी इसका कॉज हो सकता है, फैमिली हिस्ट्री हो सकता है, अर्ली मेनोपॉज की जो आपके मेंसेस होते हैं उसका अर्ली मेनोपॉज होना, जल्दी रुक जाना, ठीक है, स्मोकिंग, अल्कोहल, ये भी सारे क्या हैं इसके कॉजेज़ हैं। अब हम बात करते हैं इसके टाइप्स की। सो हमारे पास इसके तीन टाइप्स आते हैं main, epithelial tumour, germ cell tumour और स्ट्रोमल स्ट्रोमल ओवेरियन ट्यूमर जिसके अंदर दो पार्ट्स हैं, एंडोडर्मल साइनस और बर्नर ट्यूमर, ठीक है। सो हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे इनको। सबसे पहले हम बात करते हैं एपिथेलियल ट्यूमर के बारे में, ठीक है। सो जो एपिथेलियल ट्यूमर है ये क्या करता है, arise from the cells covering the outer surface of ovary. So जो एपिथेलियल ट्यूमर अकर हो रहा है ये कहाँ पे अकर हो रहा है, ये उन सेल्स में अकर हो रहा है जो कि हमारी ovary के आउटर मोस्ट सरफेस में प्रेजेंट है। ये आउटर सरफेस को जो कवर कर रहे हैं उन सेल्स में क्या हो रहा है, ये ट्यूमर अराइज हो रहा है, ठीक है। सो 90% ऑफ malignant ovarian cancer कौन से होते हैं, एपिथेलियल ट्यूमर होते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ ये क्या है, सरफेस एपिथेलियल सेल्स ट्यूमर होता है, इसमें सरफेस वाले होते हैं, ठीक है। एज ग्रुप जो अफेक्ट होता है इसमें मोस्टली वो होता है ट्वेंटी प्लस ईयर्स, मतलब बीस साल से ज़्यादा की उम्र वाली जो वुमेंस होती हैं उसमें ये जो एपिथेलियल ट्यूमर होता है वो ज़्यादा देखा जाता है। नाइन्टी परसेंट मेलिग्नेंसी इसका वो परसेंटेज है ovarian cancer के, ठीक है। सेकेंड हमारे पास आता है germ cell tumour. तो germ cell tumour कहाँ पे ओरिजिनेट हो रहा है, ये ओरिजिनेट हो रहा है हमारे एग्स के सेल्स से, ठीक है। वो सेल्स जो एग को फॉर्म करते हैं उस सेल्स में ट्यूमर बनना, ठीक है, उसे हम कहते हैं germ cell ट्यूमर। फिर ये आगे क्या बोले, mostly ovarian germ cell tumours are benign. ये अब benign हो सकते हैं क्योंकि ये पर्टिकुलरली एग्स फॉर्मिंग सेल्स पे हो रही हैं, सो ये एक पर्टिकुलर लोकेशन पे है इसलिए हम इसे benign बोल सकते हैं, ठीक है। इसका प्रपोर्शन या इसका रेशियो या इसकी परसेंटेज कितनी होती है, वो होती है थ्री टू फाइव परसेंट इसका प्रपोर्शन है मेलिग्नेंसी का, ठीक है। जो सा एज ग्रुप ये अफेक्ट करता है वो आता है ट्वेंटी फाइव प्लस ईयर्स, मतलब ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा जो एज होगी वुमेंस की उसमें ये इफेक्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो स्ट्रोमल ओवेरियन ट्यूमर थे uh, उनको हम कह देते हैं कि ये कनेक्टिव टिश्यू के अंदर क्या हो रहा है कि डेवलप हो रहा है, ठीक है। थर्ड जो है हमारा वो स्ट्रोमल ओवेरियन ट्यूमर है जो कि कहाँ पे डेवलप होता है, ओवेरियन के कनेक्टिव टिश्यू में डेवलप होता है, ठीक है। फिर वो आगे दो पार्ट्स में है जो मैंने आपको बताया था, वो है एक एंडो में एंडोडर्मल साइनस ट्यूमर और बर्नर ट्यूमर, ठीक है। सो जो एंडोडर्मल साइनस ट्यूमर है उसको हम योक सैक भी बोलते हैं, ठीक है। ये रेयर malignant ovarian ट्यूमर है, मतलब बहुत कम देखा जाता है, ठीक है। और ये जो एज ग्रुप को इफेक्ट करता है वो हर एक एज है, कोई स्पेसिफिक एज ग्रुप अभी तक क्लियर नहीं हुआ है कि एंडोडर्मल साइनस ट्यूमर इस एज ग्रुप में ही देखा जाता है, ये हर एक एज के ग्रुप को इफेक्ट कर सकता है, ठीक है। बर्नर ट्यूमर जो है वो क्या है, an uncommon sub type of ovarian. ये भी जो ओवेरियन ट्यूमर है उसका एक अनकॉमन सब टाइप है, मतलब रेयर है ये भी, ठीक है। यूजुअली स्मॉल होता है और and detected in asymptomatic women, कि उस वुमेन में ही डिटेक्ट होता है जिसमें कोई symptoms नहीं देखने को मिल रही है, ये एसिम्टोमेटिक ट्यूमर होता है, ठीक है।
सो ये थे हमारे टाइप्स इसके। अब हम बात करेंगे pathology के बारे में। तो ग्रो, इसके जो स्टेजेस हैं वो हमने ओवेरियन सिस्ट में लास्ट वीडियो में डिस्कस किए हैं। मैं आपको उसका वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से स्टेजेस कवर कर लेना, ठीक है। अब हम बात करते हैं pathology के, gross pathology के बारे में, ठीक है। जो एक्सटर्नल फीचर्स है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर है, उसके बिहाफ पे हम क्या स्टडी कर रहे हैं वो चीज़। सो सिस्टिक मासेस इसमें देखने को मिलता है, मतलब क्या हुआ कि ovarian tumors often manifest as cystic structure filled with fluid, कि जो ओवेरियन ट्यूमर है वो कैसा मैनिफेस्ट किया जाता है। मैनिफेस्ट मतलब कैसा हम सोच लेते हैं, हमारे दिमाग में क्या सोच बिठाई गई है कि अगर किसी को ये ट्यूमर है तो वो कैसा स्ट्रक्चर होएगा, वो सिस्ट के जैसा स्ट्रक्चर होएगा और उसके अंदर फ्लूइड फील्ड होगा, ठीक है। ये इसका मतलब हुआ सिस्टिक मासिस का मतलब, ठीक है। सॉलिड ट्यूमर भी हो सकता है, ट्यूमर में अफेक्ट वन ovary या बोथ। ट्यूमर्स जो हुए हैं वो एक ovary को भी इफेक्ट कर सकते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, यूनिलेटरल कहते हैं। अगर वो दोनों को इफेक्ट करे तो वो क्या होएगी, बाइलेटरल, ठीक है। फिर हम बात करते हैं examination of the outer surface में रिवील इरेगुलरिटीज, नोड्यूल्स और स्मूथ सरफेसेस। अगर हम आ, मतलब जो वो ट्यूमर वाला रीजन है उसके आउटर मोस्ट सरफेस को हम एग्जामिन कर रहे हैं तो वो एपिथेलियल ट्यूमर अगर किसी को होगा, ठीक है, तो उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा, इरेगुलरिटीज। उसका जो सरफेस होएगा वो इरेगुलर हो चुका होगा, वहाँ पे नोड्यूल्स प्रेजेंट हो जाएंगे और या फिर स्मूथ सरफेस भी हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये थे इसकी gross pathology. अब हम बात करेंगे इसकी माइक्रो pathology के बारे में, ठीक है। तो जो माइक्रो pathology है उसमें हमारे पास फर्स्ट आता है एपिथेलियल ovarian tumor. तो इसमें क्या है, सीरस कार्सिनोमा, इसका मतलब है पेपिलरी स्ट्रक्चर होएगा इसमें, ठीक है, और पेस्मो प्जास्मो बॉडीज, तो इसमें मतलब ये लिखा हुआ है कि इसमें पेपिलरी स्ट्रक्चर होएगा और प्लाज्मोमा बॉडीज होंगी इसके अंदर सीरस कार्सिनोमा में, ठीक है। म्यूजिनस कार्सिनोमा में ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर होएगा with mucin production, mucin production होएगी वहाँ पे, ठीक है। एंडोमेट्रियोइड कार्सिनोमा में ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर होएगा resembling endometrial tissue, endometrial tissue से रिजेंबल कर रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है जर्म सेल ovarian tumour, वहाँ पे क्या है, टेरेटोमा, मतलब कि presence of tissue from multiple germ cell layers, कि मल्टीपल जर्म सेल लेयर्स के टिश्यूज वहाँ पे प्रेजेंट होंगे, ठीक है। डिसजर्मिनोमा, डिसजर्मिनोमा का मतलब होता है कि जो शीट्स होंगी वो यूनिफॉर्म होंगी, ठीक है, राउंड सेल्स होंगे जो कि रिजेंबल करेंगे जर्म सेल्स की तरह। डिसजर्मिनोमा मतलब वही होगा कि जर्म सेल्स के अंदर मतलब कुछ वहाँ पे कैंसर फॉर्म हो रहा है, ट्यूमर फॉर्म हो रहा है, तो वो चीज़ है, तो वो जर्म सेल से रिजेंबल करेंगे, राउंड सेल्स होंगे और शीट्स जो होगी उसकी वो यूनिफॉर्म होएगी, ठीक है।
नेक्स्ट आता है स्ट्रोमल ovarian tumors. तो ये भी क्या है आपके पास, ग्रेन्युलोसा सेल ट्यूमर। इसमें ग्रेन्युलोज सेल्स होंगे जो कि फॉर्म करेंगे, ठीक है, ट्यूमर्स को। और इसमें आगे सर्टोली लीडिंग सेल्स जो होते हैं वो आपका ट्यूब्यूल्स और कोड्स जो होंगी लेडिंग की और सर्टोली सेल्स की, उसमें ट्यूमर फॉर्म होएगा, ठीक है। ये थी आपकी microscopic pathology. अब हम बात करेंगे आपकी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस के बारे में। सो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस के अंदर आता है एब्डोमिनल पेन होएगा, ठीक है, ब्लोटिंग हो सकती है, चेंज हो जाएगा बोवल हैबिट्स में, कॉन्स्टिपेशन भी हो सकती है, ठीक है। यूरिनरी फ्रीक्वेंसी आपकी जो होएगी, मतलब थोड़े थोड़े टाइम बाद आपको यूरिन आएगा। इसमें क्या होता है कि आपको अमाउंट ऑफ यूरिन कम रहेगी लेकिन उसका जो टाइम्स होएगा वो इंक्रीज़ कर जाएगा, ठीक है। इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स हो सकती है, पेल्विक पेन हो सकता है, अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस होएगा या फिर वेट गेन कर जाएगा, डिस्कम्फर्ट फील होगा, ठीक है। इसके बाद है डायग्नोस्टिक इवेल्युएशंस, तो इसमें पैप स्मीयर टेस्ट होता है, उसके थ्रू हम पता कर सकते हैं। एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड हो गया, सीटी स्कैन, एक्सरे हो गया, सीबीसी हो गया, जो हमें अनीमिया है कि नहीं है पेशेंट को वो चीज़ हमें बताएगी। बैरियम एनीमा जो कि हमें शो करेगा ऑब्स्ट्रक्शन या फिर साइज ऑफ ट्यूमर। इसमें हम एक सॉल्यूशन को इंजेस्ट करवाते हैं जिसके थ्रू वो इंक टाइप का सॉल्यूशन होता है, वो एक लेयर्स क्रिएट कर देता है, उस लेयर्स के थ्रू हमें साइज़ पता चल जाता है और ऑब्स्ट्रक्शन का पता चल जाता है, ठीक है। लिम्फेंजियोग्राफी के अंदर क्या होता है कि हमें लिम्फ नोड्स की प्रेजेंस के बारे में पता चल जाता है लिम्फेंजियोग्राफी में कि वहाँ पे तो कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आ रही है, उससे रिलेटेड कोई ट्यूमर तो नहीं फॉर्म हो रहा है, ये सब चीज़ें। फिर आता है पैरासेंटेसिस। ये क्या है, ये फ्लूइड एस्पिरेशन टेस्ट होता है। इसमें क्या होता है कि हमें malignant सेल्स जो एब्डोमेन वाले रीजन में होते हैं वो पता चल जाता है पैरासेंटेसिस के थ्रू, ठीक है। सो ये था आज की वीडियो में, आई होप आपको समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।